दोस्तो जानिमानी सिंगर नेहा ककड का नाम एक बार फिर से सुर्खियों में आ गया है वो भी उनके प्यार को लेकर जी हाँ दोस्तो आपको बता दे कि नेहा ककड के इस नए प्यार का नाम है रोहन प्रीच सिंग इतना ही नहीं खबरे तो यहां तक भी है कि नेहा और रोहन प्रीड सेंग जिनसे हो गया है नेहा ककर को प्यार आखेर नेहा और रोहन प्रीड सेंग की लफ स्टोरी कैसी है चलिए आज किस वीडियो में हम आपको बता दे हैं लेकिन इससे पहले आप हमारे इस वीडियो को लाई करना ना भूले। आपको बता दे रोहन पीच सिंग एक जाने माने सिंगर है जो की बच्पन से ही सिंगिंग में काफी इंट्रेस्ट रखते हैं वे कलर्स टीवी के रियालिटी शो सिंगिंग स्टार टू के पॉपलर कंटस्टेंट में से भी एक रह चुके हैं सिर्फ इतना ही नहीं बलकि रोहन पीच सिंग सारे गमपा लिटल चैंप्स में भी पार्टिसिपेट कर चुके हैं और इस शो के वे फर्स रुनर अप भी रह थे रोहन पीच सिंग ने अपना सिंगिंग डेब्यू साल 2017 में आई संग बैंक बैंक से किया था जिसके बाद उन्होंने कई आलबम में अपनी आवाज का जादू भी खेरा है जिसमें तकलीफ, वाह वाह, जाटा, पहली मुलाकात, खुदा जाने और हॉले हॉले ऐसी बैतरीन सौंग्स शामिल है सिर्फ इतना ही नहीं बलकि रोहन पीट सिंग रियालिटी शो मुझसे शादी करोगी का हिस्सा भी रह चुके हैं जो की शो में कंटेस्टन थे जिसे शेहनाज गिल को शादी के लिए इंप्रेस करना था और शेहनाज को रोहन पसंद भी आ गए थे आपको बता दे रोहन पीट सिंग टीवी आक्ट्रिस जन्नत जुबेर के भी काफी अच्छे दोस्त हैं लेकिन अब तो नेहा का दिल आ गया है इस पंजाबी मुंडे पर आपको बता दे इन दोनों की शादी का हिंड तब मिला जब पिछले दिनों नेहा और रोहित ने एक म्यूजिक वीडियो साथ किया था इसमें नेहा रोहन पीट सिंग से लॉकटाउन में शादी करने को कहते हैं और इस वीडियो को दोनों की शादी का हिंड भी माना जा रह है रोहन पीट ने इस वीडियो को सोशल मीडिया पर भी पोस्ट किया है जिसमें नेहा ककड उन से डाइमन रिंग पहनने के डिमांड करती हुई नजल आ रही है जहां सोर्सिस के हवाले से ये खबर आई है कि नेहा रोहन पीट इसी महीने के आखरी तक शादी कर सकते हैं और कि शादी दिल्ली में होगी और लॉकडाउन महामारी के कारण इस शादी में कम लोग ही शिर्कत कर सकेंगे हाला कि रोहन पीट की मैनेजर ने सोर्सिस की बातों से इंकार करते हुए कहा है कि उन्होंने भी ऐसी खबरे सुनी हैं दोनों ने सिर्फ एक वीडियो साथ में किय है दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं और इस वीडियो के कारण दोनों को लिंक किया जा रहा है रोहन पीट का अभी शादी का कोई प्लान नहीं है वहीं आपको बता दे नेहा ककड़ पहले हिमांश कोहली के साथ भी काफी समय तक रिलेशन्शिप में रह चुकी हैं और ऐ एक बार फिर नेहा ककड़ एक नए सिर से अपनी जिन्दगी शुरू करने जा रही है वेल नेहा रोहन पीट सिंग के साथ साथ फिर लेती है या नहीं ये तो बात की बात है लेकिन इस खबर के सामने आते ही नेहा के फैंस खुश तो जरूर हो रहे हैं तो दोस्तों आपका क्या कहना है नेहा ककड़ और रोहन पीट सिंग के सिशाधी की खबरों को लेकर आप अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताए साथी टीवी और बॉलिवूट इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले